नमस्कार, Capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। बड़ी खबर आपको बता दें, National Herald case में Rahul Gandhi को बड़ा झटका लग सकता है। सूत्रों के हवाले से बड़ी जानकारी ये सामने आ रही है कि Rahul Gandhi बहुत जल्द गिरफ्तार हो सकते हैं और ये गिरफ्तारी सोमवार के पूछताछ के बाद ही हो सकती है। दरअसल सोमवार को ED के दफ्तर में एक बार फिर से Rahul Gandhi को पेश होना है, क्योंकि Rahul Gandhi संतोषजनक जवाब नहीं दे पा रहे हैं, इसलिए ED के अधिकारी बार बार उन्हें बुला रहे हैं। और इसी बीच ये खबर सामने आई है कि अब Rahul Gandhi पर गिरफ्तारी की तलवार लटक सकती है। इस बड़ी खबर पे बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं Capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. ये तो बहुत बड़ी खबर है कि राहुल की गिरफ्तारी हो सकती है।
देखिए, ये खबर कांग्रेस के सूत्रों से ही आ रही है। कांग्रेस पार्टी के अंदर हड़कंप मचा हुआ है कि सोमवार को शायद Rahul Gandhi को गिरफ्तार कर लिया जाए, क्योंकि न तो वो जवाब दे पा रहे हैं और जिस हिसाब से ED की तरफ से सवाल जवाब किया जा रहा है और जिस रुख से Rahul Gandhi से पूछताछ हो रही है, तो कांग्रेस पार्टी के अंदर इस बात की चिंता बढ़ गई है कि सोमवार को पूछताछ के बाद शायद Rahul Gandhi को गिरफ्तार किया जाए, एक दबाव बनाने की कोशिश की जाए sonia gandhi पे कि बेटे को आपने गिरफ्तार कर लिया, उसके बाद आप sonia gandhi से पूछताछ करते हैं और इस केस की जांच पूछताछ जो है उसको आप आगे बढ़ाते हैं। ये ED की स्ट्रेटजी ये कांग्रेस पार्टी की तरफ से बताई जा रही है और हड़कंप ऐसा मचा हुआ है कि कांग्रेस पार्टी के जो बड़े-बड़े लीडर्स हैं उनको दिल्ली तलब किया गया है। बाकायदा कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये कहा गया है कि जो लोग, जो बड़े नेता दिल्ली आ सकते हैं वो दिल्ली आएं और जो नहीं आ सकते हैं तो राज्यों की राजधानी में बड़े-बड़े प्रोटेस्ट, क्योंकि इस अरेस्ट को कांग्रेस पार्टी की तरफ से ये बताया जा रहा है कि this can be a turning point, turning point in a sense कि जिस तरह से इंदिरा गांधी को 1977 में गिरफ्तार किया गया था भ्रष्टाचार के मसले में ही, और भ्रष्टाचार के मसले के बाद जब उनको गिरफ्तार किया गया तो कांग्रेसी पूरे देश में बवाल मचाए थे। वो चुनाव हार चुकी थी, लेकिन इस गिरफ्तारी की वजह से उन वो वापस राजनीति में बाउंस बैक की। तो ये लोग उस हिसाब से भी सोच रहे हैं कि क्या इस पूरे जो ED की कार्रवाई को राजनीतिक तौर पे उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, और इसलिए लगातार बड़े-बड़े लीडर्स से पूछताछ की बाकायदा उनको बताया जा रहा है कि आप अपने समर्थकों के साथ दिल्ली में आए। दिल्ली में चक्का जाम करने की पूरी तैयारी कांग्रेस पार्टी की तरफ से की जा रही है। और ये जो खबर आ रही है, कांग्रेस के सूत्र ये भी बता रहे हैं कि Rahul Gandhi बड़े नाराज़ हैं, sonia gandhi भी नाराज़ हैं, क्योंकि जो पहले दिन दिल्ली के अंदर जो प्रोटेस्ट करने का जो प्लान बनाया गया था तो वो दिल्ली यूनिट को दिया गया था, लोग नहीं आ पाए थे। फिर सेकेंड डे हुडा जी से रिक्वेस्ट किया गया हरियाणा से लोगों को लेकर के आए, तो हरियाणा से आपने देखा होगा कि बहुत सारे लोग हरियाणा से आए थे। लेकिन अब गिरफ्तारी की जो बात हुई है उससे उसको लेकर के कांग्रेस पार्टी जो अभी फिलहाल कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष और Rahul Gandhi के सम, लोग के साथ उस गैंग में शामिल हैं, उन लोगों की चिंताएं बढ़ गई हैं। लेकिन दूसरी खबर यह भी आ रही है कि ये कंफर्मेशन तो है कि कांग्रेस पार्टी को ये समझ में आ गया है कि ये जो पूछताछ चल रही है उसमें Rahul Gandhi की गिरफ्तारी होगी। और दूसरी चीज़ ये कि कांग्रेस पार्टी ही आपस में बट चुकी है, और ये बट इसलिए चुकी है कि जो आपने जितने भी प्रोटेस्ट देखे उस प्रोटेस्ट में ये G23 का जो ग्रुप है, जो असंतुष्ट लीडर्स का जो एक गैंग है, उसमें से कोई भी शख्स सड़कों पे नहीं आया है। मैं आपको ये बता दूं कि इस न्यूज़ का कंफर्मेशन कि कांग्रेस पार्टी के अंदर दहशत फैला हुआ है कि Rahul Gandhi वो अरेस्ट हो सकते हैं। मैं आपको एक आज की ताज़ा खबर वो द प्रिंट से, ये शेखर गुप्ता चलाते हैं और ये प्योर कांग्रेसी मुखपत्र है। ये उस तरह के लोग हैं जो चिदम्बरम के काफ़ी नज़दीक ये संस्था है और इसलिए उसकी खबरों के ऊपर सवाल नहीं खड़ा किया जा सकता। और उसमें क्या लिखा हुआ है उसमें ज़रा आप देखिए, उसमें लिखा हुआ है, speaking to the Print, a member of the G23 said that many in the group would not hit the street for the CEO of a private limited company. All leaders in the groups are senior and will not be doing this song and dance now just because he is going to prison. एक वरिष्ठ लीडर, G23 में सारे वरिष्ठ लीडर हैं, वो ये कह रहे हैं कि एक कंपनी के सीईओ के अरेस्ट होने की वजह से हम सड़कों पे नहीं आएंगे। और ये जो तमाशा चल रहा है, ये सॉन्ग एंड डांस, ये जो आ, मीडिया के सामने लेट जाना, अरेस्ट करवाना खुद को, ये काम हम लोग सीनियर लोग हैं, ये काम हम नहीं करेंगे जस्ट because Rahul Gandhi को जेल लेके जाया जा रहा है, उसको गिरफ्तार किया जा रहा है। मतलब ये कि इस तरह की चीज़ें सीनियर लीडर्स कंफर्म कर रहे हैं और इन चीज़ों को लेकर के जिस हिसाब से तैयारी कांग्रेस पार्टी में चल रही है वो बहुत ही चिंताजनक है। कांग्रेस पार्टी क्या करेगी क्या नहीं करेगी इसको लेकर बहुत ही ऊहापोह है, क्योंकि एक सेक्शन कांग्रेस पार्टी का वो ये कह रहा है कि इंदिरा गांधी और Rahul Gandhi में आसमान जमीन का डिफरेंस है। इंदिरा गांधी के साथ तो लोग आ गए थे, लेकिन Rahul Gandhi के साथ इस केस में जहां सीधे सीधे लूट का जो है एक पूरा केस बन रहा है, हवाला का केस बन रहा है, उसमें जनता साथ आएगी, कार्यकर्ता साथ आएंगे, ये बड़ा एक अहम सवाल है जिस पे कांग्रेस पार्टी का 2024 का पूरा मुहिम डिपेंड करेगा।
जी, आपने बहुत बड़ी जानकारी दी। कुछ और अपडेट है वो जरा अपने दर्शकों को बता देते हैं, फिर आपके पास लौटूंगी। कुछ तस्वीरें सामने आ रही है, देखिए कहीं ना कहीं कांग्रेसियों को भी ये डर लग रहा है कि Rahul Gandhi अरेस्ट हो सकते हैं, गिरफ्तार हो सकते हैं। उसको लेकर पूजा पाठ अलग जगह की जा रही है, अलग अलग जगहों पर की जा रही है। हनुमान चालीसा का पाठ किया जा रहा है, आप तस्वीरों में देख सकते हैं। तो वहीं अलग अलग जगहों से विरोध प्रदर्शन की भी तस्वीरें आ रही है। तो ये तस्वीरें देखिए कि किस तरह से मोदी सरकार का पुतला जो है यहाँ पे जोधपुर में फूका गया। इस पोस्टर, इस पुतले में आप देख सकते हैं कि लिखा है लोकतंत्र का हत्यारा मोदी, लोकतंत्र का हत्यारा मोदी हर जगह लिखा हुआ है और इस पुतले को भी जलाया गया है। तो अलग-अलग जगहों पर विरोध प्रदर्शन भी जारी है। पर सोशल मीडिया पे नजर डाले, Rahul Gandhi के Twitter अकाउंट पे नजर डाले तो Twitter पे बड़े एक्टिव हैं। ED से पूछताछ हो रही है, उसको लेकर उन्होंने एक भी ट्वीट नहीं किया। पर जिस तरह से अग्निपथ स्कीम को लेकर पूरे देश भर में विरोध प्रदर्शन हो रहा है, उसको लेकर Rahul Gandhi रोज एक नया नया ट्वीट कर रहे हैं, मोदी सरकार को घेर रहे हैं। ये ट्वीट आपको दिखाते हैं जिसमें लिखा है, आठ सालों से लगातार भाजपा सरकार ने जय जवान जय किसान के मूल्यों का अपमान किया है। मैंने पहले भी कहा था कि प्रधानमंत्री जी को काले कृषि कानून वापस लेने पड़ेंगे, ठीक उसी तरह उन्हें माफीवीर बनकर देश के युवाओं की बात माननी पड़ेगी और अग्निपथ को वापस लेना ही पड़ेगा। तो Twitter पर Rahul Gandhi बहुत एक्टिव है। जिस तरह से ED को लेकर सवाल जवाब हो रहे हैं उसकी तो वो जानकारी नहीं दे रहे हैं, लेकिन Twitter पे अग्निपथ स्कीम को लेकर मोदी सरकार को घेरना।
देखिए, सबसे पहली बात, Rahul Gandhi कंफ्यूज्ड हैं कि उनको कब, कहां, कैसे लड़ाई लड़नी है। आपने वो बदतमीजी दिखाई, प्रधानमंत्री के पुतले को आप जो है जला रहे हैं, डेमोक्रेसी की हत्या बता रहे हैं। भाई, डेमोक्रेसी की हत्या कांग्रेस पार्टी के भ्रष्टाचार की वजह से हुई। डेमोक्रेसी की हत्या इंदिरा गांधी ने की, डेमोक्रेसी की हत्या sonia gandhi ने की, जब उन्होंने एक अनइलेक्टेबल, अनइलेक्टेड व्यक्ति को, जो उनके गुलाम से कोई कम नहीं था, उसे आपने देश का प्रधानमंत्री बना दिया। आप अपने घर के रसोइये को आप देश के राष्ट्रपति बना देती हैं, तब जाकर के आपको डेमोक्रेसी की चिंता नहीं होती। आप अपने जितने चारण भांट जिस तरह के लोग होते हैं उसको आप मंत्री और पता नहीं क्या-क्या बना देते हैं, क्योंकि आपका जो गांधी परिवार की जो साख है, उसका जो प्रभुत्व है कांग्रेस पार्टी के ऊपर वो बना रहे, तब डेमोक्रेसी की हत्या नहीं होती है। जब आप चोरी करते हैं, जब आप घोटाला करते हैं, तब डेमोक्रेसी की हत्या नहीं होती है। एक स्कीम आई है और उसको लेकर के आप क्या खबर आ रही है, बिहार में सौ सौ रुपए देकर के आप दंगाइयों को स्टूडेंट बता रहे हो, और आप बिना किसी जानकारी के बिना किसी दलील के आप नीतियों का विरोध करोगे और इसके बाद ये कहोगे दरअसल ये चीज़ें जो कांग्रेस पार्टी की तरफ से की गई हैं, आज जो Rahul Gandhi ने ये अग्निवीर वाला स्कीम के प्रति जो ये जो गुंडई हो रहा है देश के अंदर में, तो गुंडों के साथ खड़ा होने का इन्होंने दुस्साहस किया है, ये एक डाइवर्सन है। Rahul Gandhi इस तरह की मूर्खता पहले भी कर चुके हैं। जेएनयू में भारत तेरे टुकड़े होंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह हुआ, वहां जाकर के कूद के पहुंच गए, जनता ने इनको जगह दिखाई। अब फिर इन गुंडों के साथ खड़े होकर के जो एक स्कीम को लेकर के ट्रेन जला रहे हैं, पूरे देश को अस्त व्यस्त कर दिया है, उसके साथ अब खड़े होकर के आप अराजक तत्वों के साथ खड़े हो रहे हैं। लेकिन इसके पीछे की कहानी ये है कि चूंकि ये जो अरेस्ट का जो डर है वो इतना ज़्यादा डर है कि ये लोग को समझ में नहीं आ रहा है कि भाई क्या करना है। कांग्रेस पार्टी देश भर में आंदोलन करना चाह रही थी, लेकिन जब पूछताछ के दौरान कांग्रेस पार्टी का हेडक्वार्टर ही खाली हो गया, कांग्रेस पार्टी में फूट पड़ा हुआ है, बड़े-बड़े लीडर्स जो है वो सड़क पे नहीं आ रहे हैं, जो मुख्यमंत्री हैं, जो Rahul Gandhi से जिनको मेवा मिल रहा है, जिनको पदवी मिल रही है, जो पैसे कमा रहे हैं, और वेतन भोगी जो Rahul Gandhi के स्टाफ हैं, उनके द्वारा ये आंदोलन चलाया जा रहा है तथाकथित। कोई आम जनता तो आई नहीं, तो आप क्या करोगे? आप अपने आप को योद्धा दिखाने के लिए, एक एंग्री यंग मैन दिखाने के लिए, एक ऑलरेडी जो उद्दंडता चल रही है समाज के अंदर, दंगाइयों के साथ आप खड़े हो गए। यही धंधा आपने जेएनयू वाले केस में किया था, यही धंधा आप यहाँ पे कर रहे हो। आपको वायलेंस को पहले कंडेम करना पड़ेगा। किसी व्यक्ति को अगर किसी स्कीम से, योग मोदी जी के किसी भी योजना से प्रॉब्लम है, आप दलील के साथ उसमें प्रोटेस्ट कीजिए, लेकिन उससे पहले ये जो जनता के साथ दुर्व्यवहार हो रहा है, बच्चों के स्कूल बसेस को जो आग लगाया जा रहा है, बच्चे अंदर बैठे हुए हैं, बाहर से जो पथराव हो रहा है, उसके लिए माफी मांगे और इस हिंसा को पहले आप कंडेम करेंगे तब जाकर के आपकी बात सुनी जाएगी। लेकिन मरता क्या न करता, इनको लग रहा है सोमवार को हथकड़ी लगेगी, सोमवार को जाना पड़ेगा जेल के अंदर। इसलिए ये एक डाइवर्ट करने की स्ट्रेटजी है कि भाई जब गिरफ्तारी हो तो आप कहेंगे कि देखिए कांग्रेस पार्टी ने इनकी स्कीम का विरोध किया, Rahul Gandhi इनके स्कीम का विरोध कर रहे थे, इसलिए उनको जेल में डाल दिया गया। ED की तक कोई केस है नहीं। ये हमारी आवाज़ों को बंद करने के लिए ये पूरा प्रपंच किया गया है। तो ये डाइवर्सिटी टैक्टिस है, इससे कोई फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि आज शाम तक इस तरह की खबरें आ रही है कि जहां इस सारे मास्टरमाइंड्स, कोई यूट्यूब चैनल चला रहा है, लोगों को भड़का रहा है, तो कहीं कोई पैसे दे रहा है, भड़काया जा रहा है, कहीं आरजेडी का लीडर है, ऐसे ऐसे लोग जिनसे पूछा जा रहा है कि भाई कौन सी स्कीम के खिलाफ तुम बैठे हुए हो, तो बोला हमको तो भाई फलाना आदमी ने बुलाया, सौ रुपये दिए इसलिए मैं आ गया। तो ये इस तरह के लोग के साथ आप जो है आंदोलन देश में करोगे तो जनता बेवकूफ़ नहीं है। Rahul Gandhi is in a mess, वो देश की जनता के द्वारा नकारे गए हैं, पार्टी के कार्यकर्ता के द्वारा नकारे गए हैं। और जब ED से पूछताछ चल रही है तो कांग्रेस पार्टी के बहुत सारे बड़े बड़े लीडर्स ने भी उन्हें नकार दिया है। Rahul Gandhi के पास भागने का अब रास्ता नहीं दिख रहा है, इसलिए वो उस उद्दंडता, उस दंगइयों के साथ खड़े नजर आ रहे हैं।
जल्दी से एक छोटा सा जवाब भी चाहूंगी, जब पूछताछ को लेकर इतना विरोध प्रदर्शन होता है, अगर सोमवार को Rahul Gandhi गिरफ्तार होते हैं तो कांग्रेस क्या करेगी?
कुछ नहीं कर पाएगी। करता वो है जिसके पास जनता का समर्थन होता है, करता वो है जिसके साथ सत्य होता है, करता वो है कि जिसके साथ साक्ष्य, प्रमाण, दलीलें होती हैं, करता वो है जो ईमानदार होता है। आप अन्ना हजारे बनने की कोशिश मत करें कि अन्ना हजारे को आपने गिरफ्तार कर दिया और जनता अपने आप आ जाए। इनके प्रोटेस्ट में जनता नहीं है। ये ऐसा नेता है जिसके साथ जनता ही नहीं है। ये सिर्फ जो G23 के लीडर्स ने कांग्रेसी मुखपत्र द प्रिंट को कहा कि ये किसी कंपनी का सीईओ है, उसके गिरफ्तार होने की वजह से हम सड़क पर नहीं उतरेंगे, यही लागू होगा। और इसलिए कुछ वेतनभोगी कांग्रेस लीडर्स वो आएंगे, जिनको मेवा मिष्टान मिल रहा है कांग्रेस पार्टी से, वो आएंगे, जनता नहीं आएगी। और इसलिए ये जो इनके दिमाग में जो भूत सवार है कि 1977 में इस जिस तरीके से इंदिरा गांधी को गिरफ्तार किया गया था और इंदिरा गांधी ने ही she could turn the table on opposition, वो इस बार नहीं होगा।
चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया अपडेट देने के लिए। तो आज की सबसे बड़ी खबर यही है कि Rahul Gandhi गिरफ्तार हो सकते हैं और ये खबर सूत्रों के हवाले से, कांग्रेस सूत्रों के हवाले से ही सामने आ रही है। अब देखना होगा कि सोमवार को क्या होता है, क्योंकि Rahul Gandhi से सोमवार को फिर से पूछताछ होनी है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, Capital TV.